केंद्र सरकार ने लगभग दो महीने पहले सोयाबीन सहित अन्य खरीफ फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाया था। सोयाबीन का समर्थन मूल्य 4,600 प्रति क्विंटल से बढ़कर चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल किया था। सोयाबीन का समर्थन मूल्य तो बढ़ाया गया, लेकिन सोयाबीन की खरीदी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर नहीं की जा रही थी, जबकि मार्केट में सोयाबीन के भाव लगातार कम होते जा रहे थे। मंडी में सोयाबीन के भाव चार हजार रुपये क्विंटल के लगभग हो गए। इससे किसानों में असंतोष पनप रहा था। पिछले पंद्रह दिन से किसान सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल किए जाने को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। इसी क्रम में किसान जगह जगह धरना प्रदर्शन ज्ञापन सौंप रहे हैं। इसी विरोध प्रदर्शन का नतीजा है कि केंद्र सरकार ने सोयाबीन को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदने संबंधी बड़ा फैसला लिया है। केंद्र सरकार अब सोयाबीन को भी न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात MSP पर खरीदेंगी। दरअसल धीरे धीरे सोयाबीन का रेट बढ़ाकर छह हजार रुपये प्रति क्विंटल करने की किसानों की मुहिम जोर पकड़ने लगी है। किसान आगामी 16 सितंबर को मध्य प्रदेश में बड़ा आंदोलन करने की तैयारी कर रहे हैं। किसानों का समर्थन अब कांग्रेस के साथ साथ भाजपा के नेता भी करने लगे हैं। बताया जा रहा है कि कई भाजपा नेताओं ने भी इस मुहिम में शामिल होकर शासन को पत्र लिखे हैं, तो वहीं किसान संघ भी प्रदेश भर में बड़े आंदोलन की तैयारी में है। वहीं किसानों का कहना है कि खेती में इस्तेमाल होने वाले उपकरणों की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं और खाद बीज व खेती में इस्तेमाल होने वाली दवाओं के दाम भी दो गुना हो गए हैं, लेकिन सोयाबीन की रेट 10 से 12 साल में बढ़ने की बजाय घट गए हैं। इससे किसानों की लागत भी नहीं निकल पा रही है और किसानों को सोयाबीन की खेती में आर्थिक नुकसान झेलना पड़ रहा है। यही कारण है कि किसान अब केंद्र एवं राज्य शासन से सोयाबीन के रेट बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। गौरतलब है कि सोयाबीन इस समय मंडी में चार हजार रुपये क्विंटल बिक रहा है, जबकि एक महीने में सोयाबीन की फसल आने वाली है। सीजन पर हर साल रेट घट जाता है। ऐसे में किसानों की मांग है कि लागत ज्यादा है, लेकिन मंडियों में रेट कम है। इससे सोयाबीन की रेट कम से कम छह हजार रुपये क्विंटल होना चाहिए, ताकि सोया प्रदेश कहलाने वाले मध्य प्रदेश में सोयाबीन उत्पादक किसानों को लाभ मिल सके और उन्हें कम रेटों की वजह से होने वाले आर्थिक नुकसान की समस्या से राहत मिल सके। इससे रोजाना ही सोशल मीडिया पर किसान सोयाबीन की कीमत छह हजार रुपये प्रति क्विंटल किए जाने की मांग कर रहे हैं। सोयाबीन उत्पादक किसानों की समस्याओं को देखते हुए केंद्र सरकार ने सोयाबीन की फसल को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदने का निर्णय लिया है। किंतु सरकार ने अपने दिशा निर्देश में कहा है कि कर्नाटक, महाराष्ट्र और तेलंगाना में MSP पर खरीद शुरू होगी। इसका आशय यह है कि मध्य प्रदेश के किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी नहीं की जाएगी। केंद्र सरकार के इस निर्णय के पश्चात मध्य प्रदेश के किसानों में नाराजगी छा गई है।
प्रदेश के किस सोशल मीडिया के माध्यम से अपना आक्रोश जाहिर करते हुए कह रहे हैं कि प्रदेश में सबसे अधिक सोयाबीन की खेती होती है, मध्य प्रदेश सोया स्टेट के रूप में विख्यात थे, लेकिन यहाँ के किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी का लाभ नहीं मिलना घोर निराशाजनक है। केंद्र सरकार के निर्णय के बाद अब न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से खरीद न्यूनतम समर्थन मूल्य पर केंद्रीय नोडल एजेंसियों जैसे नेफेड और एनसीसीएफ के माध्यम से होगी। केंद्र सरकार ने संबंधित एजेंसियों को निर्देशित किया है कि किसानों को फसल बेचने में होने वाली कठिनाइयों से बचाने के लिए आवश्यक प्रबंध सुनिश्चित किए जाए। Bureau report, market times TV.